नमस्कार दोस्तों, जिसका बहुत ज़्यादा डर था वही काम स्टार्ट हो चुका है स्टारलिंक सैटेलाइट ब्रॉडबैंड सर्विस के द्वारा। मतलब साफ तौर पे कहें तो हम काला बाजारी, और ये हर किसी देश के लिए बहुत बड़ी चिंता की बात है। और किस तरीके से वो आपके ऊपर इफ़ेक्ट पहुंचाती है, आपके देश के ऊपर इफ़ेक्ट पहुंचाती है। और बात करी जाए तो ये सिर्फ मेनली जो एम करती हैं कंपनियां, इन्हें सिर्फ पैसा चाहिए, इन्हें कोई मतलब नहीं होता किस देश में हम सर्विस प्रोवाइड करवा रहे हैं और उसकी मतलब सैटेलाइट सर्विस की वजह से उस देश में क्या हो रहा है। लेकिन सब कुछ बात करेंगे इसी वीडियो में, क्योंकि हमने ऑलरेडी पहले बोल रखा है आपको, क्योंकि तब सैटेलाइट ब्रॉडबैंड सर्विस किसी भी कंपनी की आती है तो वो देश में जो बॉर्डर होते हैं उस पर वो लिमिटेड नहीं रह सकती। मतलब आप देखेंगे कि आप इंडिया में कोई ब्रॉडबैंड सर्विस लॉन्च होती है तो आप कहीं पे भी इंडिया के किसी कोने पे भी एक्सेस कर सकते हैं। That means ये नहीं है कि आप सैटेलाइट ब्रॉडबैंड कनेक्टिविटी पे एक लाइन खींच दें और यह कहें कि उस लाइन के पार नहीं चलेगा, इस लाइन के पार चलेगा। क्योंकि एक सबसे बड़ा एग्जाम्पल हमें ये देखने के लिए मिलता है आज की डेट में यूएसए में हमें देखने के लिए मिलती है स्टारलिंक के सैटेलाइट ब्रॉडबैंड सर्विस बहुत ज़्यादा देशों में ऑलरेडी फैली हुई है। लेकिन यहाँ पे बात करी जाए तो स्टारलिंक इंटरनेशनल अपने प्लान लेके आता है। मतलब कोई चाहे तो यूएसए से खरीद के इंडिया में वो via Starlink satellite internet access कर सकता है, फिर तो कोई भी कर सकता है और वो किसी भी संगठन से जुड़ा हुआ हो। और ऐसे देशों में जहाँ पे प्रोटेस्ट हो रहे हैं या अलग-अलग तरीके से वहाँ की गवर्नमेंट ने इंटरनेट बंद कर रखे हैं, तो कुछ जो संगठन होते हैं वो मिसयूज़ करते हैं स्टारलिंक सैटेलाइट ब्रॉडबैंड सर्विस का। स्टारलिंक का इसलिए कह रहे हैं क्योंकि ये वर्ल्ड वाइड एरिया में, और स्टारलिंक भी क्लेम करता है कि हम अर्थ पे कहीं पे भी इंटरनेट एक्सेस इस टाइम कर सकते हैं। लेकिन अब क्या प्रॉब्लम होती है, तब किसी कंट्री में पार्टिकुलर अप्रूवल चाहिए होते हैं हर किसी सेक्टर से, जैसे कि डिफेंस से चाहिए होते हैं, कनेक्टिविटी अप्रूवल चाहिए होते हैं, मिनिस्ट्री से अप्रूवल चाहिए होते हैं कि वो हमारे देश के लिए सही है या नहीं है। लेकिन तब यहाँ पे अप्रूवल का वेट किया जा रहा है, लेकिन और उसी कंट्री के अंदर कालाबाजारी करके स्टारलिंक सैटेलाइट का इंटरनेट एक्सेस यूज़ किया जा रहा है। तो यहाँ पे एक सबसे बड़ी दुविधा बन जाती है गवर्नमेंट के लिए किस तरीके से ट्रैक किया जा सके। तब विथआउट मतलब अप्रूवल स्टारलिंक सैटेलाइट कनेक्टिविटी लोग यूज़ कर रहे हैं, मतलब आप इंडिया में रोड पे रख के नहीं चला सकते लेकिन घर में रख के चला सकते हैं, तो वो वाली कंडीशन है। क्योंकि रोड पे देखा जाएगा तो आप पकड़े जाएंगे तुरंत ही कि अरे इससे तो सैटेलाइट का अभी इंडिया में तो अप्रूवल ही नहीं मिला, ये कैसे एक्सेस कर रहा है। लेकिन जैसे ही अप्रूवल मिल जाता है तो आप सोचिए कि कौन सा वैलिड डिवाइस है, कौन सा इनवैलिड डिवाइस है, वो कैसे पता लगाया जाएगा। एक सबसे बड़ी दुविधा ये है। और क्या स्टारलिंक उस पर एकदम इंस्टेंट एक्शन लेगी या वो सिर्फ रेवेन्यू के चक्कर में अरे चलाने दो क्या करेगा।
और ऐसे संगठन स्पेशली मैं हर किसी का नाम नहीं ले रहा हूँ पार्टिकुलर, जो कि मिसयूज़ कर रहे हैं स्टारलिंक सैटेलाइट ब्रॉडबैंड सर्विस का। तो यहाँ पे सबसे बड़ी दुविधा यही बन जाती है कि किस तरीके से डिवाइस को ऑथेंटिराइज किया जा सके और कैसे ये मालूम किया जा सके कि ये पक्का कि एक पार्टिकुलर देश का ही खरीदा हुआ डिवाइस है और वहाँ मतलब यूएसए या कहीं से भी मैन्युफैक्चरिंग हो रही है, पार्टिकुलर इंपोर्टेड हुआ हुआ डिवाइस है। ये सबसे बड़ी दुविधा की बात है स्टारलिंक के लिए और साथ में क्या है तो सैटेलाइट ब्रॉडबैंड कनेक्टिविटी के लिए, क्योंकि कुछ गलत संगठन भी इसका यूज़ कर सकते हैं और गवर्नमेंट के कंट्रोल में नहीं रहती ये सर्विस, क्योंकि गवर्नमेंट चाहे तो सिर्फ लोकल डिवाइस ऑफ कर सकती है, क्योंकि भारत सरकार के जो रूल रेगुलेशन आया है सैटेलाइट ब्रॉडबैंड को लेके तो वो कर सकते हैं, लेकिन लोकल डिवाइस पे जो इंटरनेशनल प्लान चला रहे हैं तो उनका क्या होगा, एक सबसे बड़ी दुविधा ये बनती है। बट आप हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए, चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। रेगुलर अपडेट के लिए एक चीज़ जरूर कहना चाहूँगा, जैसे कि आप अमेजॉन फ्लिपकार्ट से शॉपिंग करते हो, अपना प्लेटफॉर्म चार्ज हर प्रोडक्ट पे बहुत ज़्यादा लेता है, बट IndiaMART आपको एक ग्रेट अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करवाता है। मैक्सिमम सारे प्रोडक्ट पे इससे ज़्यादा सस्ते और कहीं नहीं मिलते, क्योंकि ये डायरेक्टली मैन्युफैक्चर डीलर से आपकी डील करवाता है। बुक कीजिए और एंजॉय कीजिए मैक्सिमम डिस्काउंट। इसी वीडियो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखे हैं, वहाँ से एक मैक्सिमम डिस्काउंट लीजिए, रियली सो चीपेस्ट प्राइस। वापस आते हैं टॉपिक पे, क्योंकि ये जो उदाहरण है वो करंटली बेसिस पे चल रहा है, जहाँ पे कंपनियाँ सिर्फ जो एम करती है वो ज़्यादा से ज़्यादा पैसा कमाने से उन्हें मतलब है, उन्हें कोई मतलब नहीं है कि डिवाइस को किस तरीके से यूज़ किया जा रहा है। क्योंकि तब आप रोमिंग प्लान ले लेते हो, उसे कहीं भी एक्सेस कर सकते हैं और उसके लिए ऐसा नहीं है कि ये डिवाइस बहुत ज़्यादा सस्ते हैं, बहुत ज़्यादा कॉस्टली आपको देखने के लिए मिलते हैं। मतलब दो सौ डॉलर जो है आपको एक्स्ट्रा देने पड़ते हैं इंटरनेशनल प्लान के, और जो टोटल कॉस्ट ऑफ डिवाइस है वो अराउंड बारह हज़ार रुपये इंडियन, मतलब बात की जाए तो इंडियन करेंसी में, और हर कस्टमर्स को पे करने होते हैं। वैसे ये डिवाइस आपको सात से आठ हज़ार रुपये की रेंज में मिल जाते हैं, लेकिन तब आप काला बाजारी के द्वारा लेते हैं तो ये बारह हज़ार रुपये की रेंज में पड़ते हैं। और इस डिवाइस की एक बार इंस्टॉल होने के बाद आप इंटरनेट एक्सेस कर सकते हैं। और जो अभी करंटली ये सबसे ज़्यादा दुरुपयोग हो रहा है वो साउथ अफ्रीका में हो रहा है, जहाँ पे अभी स्टारलिंक की कोई भी मतलब अप्रूवल मिनिस्ट्री के द्वारा या किसी के भी द्वारा क्लियर नहीं है, लेकिन वहाँ के लोग या संगठन या मिस यूज़ कर रहे हैं इंटरनेशनल सर्विस को लेके। अब इंटरनेशनल रिचार्ज बहुत ज़्यादा आसान है आज की डेट में करना, क्योंकि आप इंटरनेशनल क्रेडिट कार्ड यूज़ कर सकते हैं, कोई भी वीज़ा हो गया, मास्टर हो गया, मैक्सिमम कंट्रियाँ सपोर्ट करती हैं, तो वहाँ पे ऑनलाइन पेमेंट के द्वारा आप रिचार्ज कर सकते हैं। मतलब आप स्पेशली बात करी जाए तो स्टारलिंक की ब्रॉडबैंड सर्विस दुनिया में कहीं पे भी यूज़ कर सकते हैं, किसी ऐसी कंट्री से डिवाइस खरीद के, लेकिन उस कंट्री में वो चल रहा हो। क्योंकि ऐसा नहीं है कि स्टारलिंक बिल्कुल ही मतलब बात करी जाए तो ओपनली खोल रखा है उसने, उसने कुछ डिवाइस टर्मिनेट भी किए हैं, अनऑथराइज्ड डिवाइस सेलेक्ट भी करे हैं, लेकिन कंपनी जो मैक्सिमम एम करती है कि लोगों को चलाने दो, तब वो इंटरनेशनल रिचार्ज करवा रहे हैं, तो हमें क्या दिक्कत है। लेकिन परेशानी की बात यह है कि ये बहुत ज़्यादा देशों के लिए ख़तरनाक चीज़ साबित होगी, क्योंकि अभी आप किसी भी कंट्री में इंटरनेट एक्सेस करते हैं तो वहाँ के आप पार्टिकुलर या तो सिम कार्ड हो गई या ब्रॉडबैंड कनेक्टिविटी हो गई, पार्टिकुलर एक लेवल पे ही यूज़ कर सकते हैं। लेकिन तब आप और उस पर बहुत ज़्यादा मतलब कंट्री वाइज रिस्ट्रिक्शन लगी होती है। आप वीपीएन यूज़ करते हैं तब भी आपको मतलब कंट्री के इंटरनेट के ऊपर ही मूव ऑन होना पड़ता है। लेकिन तब आप सैटेलाइट ब्रॉडबैंड कनेक्टिविटी यूज़ कर रहे हैं और आप ऐसे देश से कर रहे हैं तो वहाँ पे तो आपको वीपीएन की भी ज़रूरत नहीं, क्योंकि आपकी जो कनेक्टिविटी वो ऑलरेडी वहीं से कनेक्टिविटी रहेगी। तो अब ये बड़ी दुविधा है कि किस तरीके से इस कालाबाजारी को कंट्रोल किया जाएगा। और सबसे बड़ा नाम जब स्टारलिंक का आता है तो इलॉन मस्क अपने आप उसके अंदर घुस जाते हैं, क्योंकि इन्हीं के सबसे बड़े वादे हैं। देखते हैं इसे किस तरीके से अब रोका जाएगा और कैसे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के लिए बहुत बड़ा चैलेंज होने वाला है कि स्टारलिंक सैटेलाइट ब्रॉडबैंड सर्विस आती है या जियो की आती है या एयरटेल की आती है, तो उस पर किस तरीके से रिस्ट्रिक्शन लगाई जाएगी। कोई इंडिया से ख़रीद के पाकिस्तान पे ना चला ले या बांग्लादेश ना चला ले या चीन ना चला ले, तो उस पर किस तरीके से कंट्रोल लगाया जाएगा। इसलिए जो मतलब अप्रूवल टाइम है वो बढ़ता चला जा रहा है, एक्सेस दिए जा रहे हैं लेकिन बहुत ज़्यादा सिक्योर तरीके से, क्योंकि स्पेक्ट्रम फ्री किए हैं लेकिन सर्विस फ्री नहीं करी है, उसके लिए पैसे दिए जाएंगे। लेकिन देखते हैं कैसे ये बहुत ज़्यादा मतलब ये रिपोर्ट मैंने आपको बहुत ज़्यादा मेन पॉइंट बताए हैं, लेकिन इसमें अमेरिका का सरकार का नाम भी आया था, मिलिट्री का नाम भी आया था, वो हमारा टॉपिक नहीं था। जो मेन प्रॉब्लम थी वो मैंने आपके साथ डिस्कस की है, नहीं तो रिपोर्ट में बहुत कुछ कहा गया है। ये वीडियो आपको अच्छी लगे रेगुलर अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।